दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सागर और आज मैं आपको कहानी बताऊंगा हाल ही में रिलीज हुई फिल्म The Green Knight की, जो कि 2021 की मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट मूवी है। इस वीडियो में मैंने सिर्फ फिल्म के बारे में बात की है। फिल्म के ऊपर Explain वीडियो के लिए मैं एक अलग वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, जिसके बारे में जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे खास रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करें। उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और इस तरीके मैंने कई सारी लेटेस्ट मूवीज़ को Explain किया, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप उन्हें भी ज़रूर देखें। और मुझसे बात करने के लिए आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया। तो चलिए बिना टाइम गवाए इस सफ़र का मजा लेना शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में प्राचीन समय में सर GAWAIN एक जगह पर बैठे हुए नजर आते हैं और वहीं पर उनके सर पर एक ताज रखा जाता है जिसमें उनका मुंह जलने लगता है। और इसी के साथ बताया जाता है कि ये कहानी बाकी कहानियों से काफ़ी ज़्यादा अलग, साथ ही एक बहादुरी और शौर्य की कहानी होगी। और इसी के साथ फिल्म की शुरुआत होती है जिसमें कैमोलेट राज्य दिखाया जाता है और वहाँ पर GAWAIN सोए होते हैं। तब उनके मुंह पर पानी डालकर उनकी प्रेमिका एसेल उसे उठाती है और फिर वो बताती है कि क्रिसमस की शुरुआत हो चुकी है। और फिर दोनों शराब खाने से बाहर निकलते हैं, जिसमें GAWAIN अभी भी एक योद्धा नहीं है ये चीज़ बताता है। और फिर वो आगे बढ़ता है जिसमें एसेल के पीछे ही वो होता है और फिर वो गिर पड़ता है। कुछ देर के बाद किले में अपने घर पर GAWAIN जा रहा होता है, तब उसे वहाँ पर एसेल दिखती है। असल में GAWAIN शाही घराने से होता है और एसेल वहाँ की एक मामूली नागरिक होती है। और फिर वो एसेल को अपने घोड़े पर बिठाता है और दोनों महल में घुसते हैं। कुछ देर के बाद सर GAWAIN छुपकर अपने रूम में जाते हैं, जिसमें उनकी माँ GAWAIN के शराब खाने में रहने की वजह से उस पर चिल्लाती है। तब GAWAIN उसे उसके हाल पर छोड़ने कहकर रूम में चला जाता है और वहाँ जाकर वो तैयार होता है। तब वहाँ पर उसकी माँ आती है, जिसमें वो उसकी मामा के पास जाने कहती है और वो वहाँ पर नहीं आ रही है ये चीज़ भी बताती है। GAWAIN किंग आर्थर का भांजा होता है और फिर वो राउंड टेबल पर आता है। वहाँ आकर वो राजा और रानी से मिलता है और फिर किंग आर्थर GAWAIN को अपने साथ बैठने कहते हैं। तब GAWAIN उनके पास जाता है और उनके साथ बैठता है और आर्थर उसकी बहन के बारे में पूछता है। तब GAWAIN बताता है कि वो आज नहीं आने वाली और उनकी तबीयत ठीक नहीं है। और वहीं पर राजा उसे बोलता है कि वो भविष्य में राजा बन सकता है और फिर वो उसे अपने ज़िंदगी में किए हुए कामों के बारे में बताने कहता है। तब GAWAIN बताता है कि उसने अभी तक ज़िंदगी में कुछ भी नहीं किया है। असल में वो शराब खाने में पड़ा रहता है और एसेल के साथ ही रहा करता है। और फिर रानी वहाँ उसे सभी योद्धा दिखाती है और वो बताती है कि यहाँ के हर एक योद्धा की खुद के शौर्य की एक कहानी है और उसी के चलते वो लोग वहाँ तक पहुँचे हैं। दूसरी तरफ GAWAIN की माँ एक जगह पर आती है और वहाँ वो काला जादू शुरू करती है और अपनी आंखों पर पट्टी बांधती है और फिर वो एक पेपर पर कुछ लिखती है और वहाँ वो जादू शुरू करती है और पेपर को एक जगह पर छोड़ देती है जिसमें वो जल जाता है। दूसरी तरफ राजा सबसे बात करता है जिसमें वो सबको क्रिसमस की शुभकामनाएं देता है और उसी के चलते पूरे राज्य में शांति होती है ये चीज़ वो बताता है। और फिर वो सबका शुक्रिया मानता है और जश्न शुरू करने कहता है और वहीं पर दरवाज़ा खुलता है और वहाँ Green Knight नजर आता है और फिर वो आगे बढ़ता है जिसमें सब योद्धा उससे लड़ने तैयार होते हैं।
और वहाँ राजा उसे अपने पास बुलाता है। तब Green Knight सबके बीच में आता है और वो राजा को वही लेटर देता है जो कि GAWAIN ने माँ ने जलाया होता है। और फिर वो लेटर रानी लेती है और वो पढ़ती है, जिसमें Green Knight का संदेश होता है, जिसमें उसके साथ सबको क्रिसमस गेम खेलना होगा, जिसमें वो किसी भी एक योद्धा को लड़ने कहता है, जिसमें उसे उसका सर अपने हथियार से काटना होगा और बदले में एक साल के बाद Green Knight उसका सर काटेगा, जिसमें उसे ग्रीन चैपल में Green Knight की कुहाड़ी लेकर आना होगा और वहीं पर आने के बाद Green Knight उसका सर काटेगा, ये चीज़ बताता है। और इस तरह से किंग आर्थर के राज्य को वो छोड़ सकता है, ये बोलता है। और वहीं पर राजा बताता है कि वो ग्रीन चैपल तक का सफ़र नहीं कर पाएगा। और फिर वो अपने योद्धाओं को पूछता है कि ये काम करने की हिम्मत किसमें है। और वहीं पर सर GAWAIN बताता है कि वो ये करेगा। और फिर वो आगे आता है जिसमें वो ये कर सकता है, ये चीज़ किंग आर्थर को वो बताता है। और वहाँ Green Knight उससे लड़ने तैयार होता है और GAWAIN सबसे लड़ने के लिए तलवार मांगता है और वहीं पर किंग आर्थर अपनी तलवार देते हैं। और फिर Green Knight आगे आता है और GAWAIN भी उसके पास आता है और तब Green Knight अपनी कुल्हाड़ी नीचे रखता है और वो सर GAWAIN को अपने ऊपर वार करने कहता है। तब GAWAIN उसे लड़ने कहता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं करता और अपना सर दिखाता है। तब GAWAIN उसका गला काट देता है। कुछ देर के बाद Green Knight का शरीर उठता है और वो अपने सर को उठाता है और फिर वो बोलता है कि एक साल के बाद वो लोग फिर से मिलेंगे और फिर वो वहाँ से अपने घोड़े पर निकल जाता है। और उसके जाने के बाद राउंड टेबल पर सब सर GAWAIN के लिए तालियां बजाते हैं और वहीं पर राजा GAWAIN के पास आते हैं और अपनी तलवार वापस देते हैं और फिर वो लोग Green Knight के एक्स को एक जगह पर रख देते हैं। और इस हादसे के चलते GAWAIN फेमस हो जाता है, जिसमें उसका प्ले सब लोग देखते हैं और इस तरह से उसकी कहानी सबको सुनाई जाती है। दूसरी तरफ GAWAIN एसएल के साथ इस बारे में बात करता है, जिसमें वो डरा हुआ होता है और वहाँ GAWAIN ने किंग आर्थर की तलवार यूज़ की होती है, इस चीज़ से वो खुश होती है। कुछ दिनों के बाद GAWAIN की पेंटिंग बनाई जाती है और धीरे धीरे वो पहले जैसा हो जाता है, जिसमें वो फिर से शराब खाने में दारू पीने लगता है और जिसमें सब लोग इस बार उसके दीवाने होते हैं। और वहीं पर एक आदमी उसकी माँ को डायन बताता है, जो कि काला जादू करती है और इससे वो भड़क जाता है और उससे लड़ता है और उसे धो देता है। और वहीं पर बर्फ़ गिरती है और वहाँ से GAWAIN घर आता है। तब उसकी माँ और वहाँ किंग आर्थर होते हैं और वहीं पर उसकी माँ चली जाती है। और फिर किंग आर्थर GAWAIN से बात करते हैं, जिसमें वो बताता है कि अब वक्त आ गया है जिसमें क्रिसमस तक उसे ग्रीन चैपल पहुंचना होगा, जिसमें GAWAIN इस चीज़ से डरा हुआ होता है और वहाँ वो मर सकता है, ये चीज़ किंग आर्थर को बताता है। तब वो बोलते हैं कि किसी के भी मरने का वक्त आने से पहले कोई भी नहीं मरता और वहाँ जाकर उसे खुद के शौर्य को साबित करना होगा। और फिर राजा उसके पास आता है और उसके मुंह को साफ करता है। और फिर GAWAIN के जाने का वक्त आता है, जिसमें अब Green Knight उसके सर को काट देगा, इस चीज़ को नाटक में दिखाई जाती है। और असल में वो अपनी माँ के पास सोया होता है और वहाँ उसकी माँ उसके साथियों के साथ फिर से काला जादू करने जाती है और उनके साथ मिलकर वो एक कपड़ा तैयार करती है, जिसमें वो लोग अपनी कारीगरी दिखाते हैं। दूसरी तरफ Green Knight की कुहाड़ी यानी कि एक्स को निकालकर उसकी तैयारी की जाती है और GAWAIN के लिए एक शील्ड भी बनाई जाती है।
और GAWAIN आखिरी बार एसएल से मिलता है, जिसमें वो बचकर वापस जरूर आएगा और वो वापस आएगा तब राजा बनेगा और एसएल उसकी रानी बनेगी, ये चीज़ वो बोलती है। लेकिन वहाँ GAWAIN डरा हुआ दिखता है और तब वो कुछ भी नहीं बोलता। और फिर GAWAIN तैयार होता है, जिसमें उसकी माँ उसे वो कपड़ा बांध देती है जिससे उसे कभी भी कुछ भी नहीं होगा, ये चीज़ वो बोलती है। साथ ही वो उसे कभी भी नहीं उतारने कहती है। और फिर GAWAIN सफ़र पर जाने निकलता है, जिसमें उसके पीछे कई सारे बच्चे होते हैं। और फिर वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है, जिसमें वो लंबा सफ़र शुरू कर देता है और उसे एक जगह पर हड्डियाँ दिखती है और वहाँ से वो नॉर्थ की दिशा में आगे बढ़ता है। और कुछ दिनों के बाद वो एक जंगल में पहुँचता है और वहाँ पर उसे एक फॉक्स दिखती है। तब वो उसके पीछे जाता है और वहीं पर उसे एक लाश दिखती है और वहाँ से वो आगे बढ़ता है, जिसमें एक जगह पर हाल ही में लड़ाई हुई होती है और वहाँ पर लाशें बिछी हुई होती है और वहीं पर एक लड़का दिखता है। तब वो GAWAIN के पास आता है और वहाँ GAWAIN एक मुसाफिर है ये चीज़ बताता है और वो लड़का खुद का नाम स्कैवेंजर बताता है। और फिर वो बताता है कि वो अपने भाइयों को ढूंढने आया है, जिसमें वो दोनों युद्ध के दौरान वहाँ पर मारे गए हैं। तब वहाँ GAWAIN उसकी बातें नहीं सुनता और वो ग्रीन चैपल का रास्ता पूछता है और वहाँ स्कैवेंजर उसे रास्ता दिखाता है और वहाँ स्कैवेंजर उसे बदले में कुछ देने कहता है। तब GAWAIN उसे कॉइन देता है और वहाँ से निकल जाता है और उसके बताए रास्ते पर GAWAIN आगे बढ़ता है और वो जंगल से होकर जा रहा होता है। तब उसे वहीं पर एक लड़की दिखती है और वो अपना चाकू निकालती है और वहाँ GAWAIN भागने जाता है। तब एक आदमी उसे तीर दिखाता है और दोनों मिलकर उसे पकड़ लेते हैं और वहीं पर स्कैवेंजर आता है और वहाँ GAWAIN डर जाता है। तब स्कैवेंजर चाकू निकालता है और उसे डराता है और वो उसका कपड़ा निकाल लेता है और फिर वो उसके घोड़े के पास आता है। कुछ देर के बाद वो लोग शील्ड तोड़ देते हैं और उसकी तलवार और एक्स निकाल कर देखते हैं, जिसमें एक्स काफ़ी ज़्यादा भारी होती है और स्कैवेंजर को एक्स पसंद आती है और वो वहाँ से घोड़े पर बैठकर निकल जाता है और उसके साथ ही उसके साथ जाते हैं। कुछ देर के बाद जंगल में GAWAIN को सपना आता है, जिसमें वो वहीं पर पड़ा पड़ा मर गया है ऐसा उसे लगता है और फिर वो सोकर उठता है और वहाँ वो रेंगते रेंगते अपने सामान के पास आता है और अपनी तलवार से खुद को रस्सी तोड़कर आज़ाद कर देता है, जिसमें वो घायल भी होता है और फिर वो वहाँ से भागता है और वो रात तक वहाँ से भाग ही रहा होता है और उसे एक तालाब के किनारे घर दिखता है। तब वो तालाब के पानी पीता है और उस घर में घुस जाता है, जिसमें वहाँ की चीज़ों से पता चलता है कि वहाँ पर कई सालों से कोई नहीं आया। और फिर GAWAIN ऊपर जाता है, तब उसे वहाँ पर एक रूम में बेड दिखता है, तब वो उसके ऊपर सो जाता है। कुछ देर के बाद वहाँ पर विनीफ्रेड आती है, तब GAWAIN उठता है और वहाँ विनीफ्रेड बताती है कि ये जगह उसकी है। तब GAWAIN वहाँ सिर्फ आराम करने आया था ये चीज़ बोलता है, जिसमें वो एक खोया हुआ मुसाफिर है और वो ग्रीन चैपल जा रहा है ये चीज़ बोलता है, जिसमें विनीफ्रेड भी खोई हुई होती है ये चीज़ वो बोलती है और फिर वो उसके पास आती है, जिसमें GAWAIN समझ जाता है कि वो एक आत्मा है। और फिर दोनों नीचे आते हैं और वहाँ दोनों तालाब के पास आते हैं और वहाँ ना विनीफ्रेड बताती है कि एक राजा ने उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी और फिर वो उसका सर काट देता है ये चीज़ वो बताती है और उसका सर तालाब में खो गया है और GAWAIN को उसे लाने कहती है। तब GAWAIN बदले में उसे क्या मिलेगा ये पूछता है, तब वो उसके ऊपर चिल्लाती है।
और फिर GAWAIN तालाब में जाता है और वहाँ वो नीचे सर ढूंढ रहा होता है और उसे पानी में वो मिल जाता है। तब वो उसे ऊपर लेकर आता है और वहीं पर विनीफ्रेड नहीं होती और वहीं पर उसे एक फॉक्स दिखती है और वो वहाँ से चली जाती है। तब GAWAIN घर में जाता है जिसमें वहाँ विनीफ्रेड नहीं होती और ऊपर GAWAIN को बेड के ऊपर उसके शरीर के हड्डी का ढांचा मिलता है और वहीं पर डेवन के हाथ में विनीफ्रेड का सर उसे दिखता है। तब वो उसे फेंक देता है और वहीं पर विनीफ्रेड बताती है कि Green Knight उसका कोई करीबी है और फिर वो खोपड़ी बन जाती है। तब GAWAIN उसे उठाकर शरीर के साथ बेड पर रखता है और वहीं पर सुबह होती है और GAWAIN को उसकी एक्स नज़र आती है और फिर GAWAIN एक्स के साथ अपना सफ़र शुरू कर देता है, जिसमें वो एक नदी से होकर जाता है और वो ऊपर जाता है और सोने की तैयारी करता है और वहीं पर उससे फॉक्स फिर से दिखती है। तब वो उसे अपने पास बुलाता है और फॉक्स के आने के बाद वो सो जाता है और फॉक्स भी उसके साथ सो जाती है। अगले दिन वो फॉक्स के साथ आगे निकलता है, जिसमें वो शाम तक चलते चलते थक जाता है और एक जगह पर गिर पड़ता है। कुछ देर के बाद रात होती है, जिसमें वो एक जगह पर मशरूम खा रहा होता है और फिर वो फॉक्स को भी खिलाता है और वहीं पर वो मशरूम जहरीले होते हैं। तब GAWAIN उसे उल्टी कर देता है, जिसमें उसे कुछ अजीब चीज़ें नज़र आती हैं और वहीं पर उसे Green Knight नज़र आता है और फिर वो सो जाता है। अगले दिन वो फिर से आगे बढ़ता है, जिसमें उसके साथ फॉक्स होता है और वहीं पर वहाँ उसे विशाल मनुष्य दिखते हैं। तब वो पहाड़ की चोट पर आता है और वो आगे बढ़ रहे होते हैं। तब GAWAIN उन्हें बुलाता है और अपने साथ ग्रीन चैपल तक ले जाने कहता है, लेकिन वो विशाल मनुष्य को उसकी भाषा नहीं समझती और वो वहाँ से आगे बढ़ते हैं, जिसमें GAWAIN भी उसके सफ़र में उनके पीछे ही होता है और वो लोग काफ़ी ज़्यादा चलने के बाद आगे जाते हैं और वहाँ उसका फॉक्स उसे इशारा करता है। तब GAWAIN आगे बढ़ता है और उसे वहाँ पर एक महल दिखता है और वो उसमें चला जाता है और वहीं पर वो दरवाज़ा खुलता है और वहाँ राजा GAWAIN का स्वागत करता है, जिसमें GAWAIN कमज़ोरी के चलते वहीं पर बेहोश हो जाता है। अगले दिन GAWAIN उठता है, जिसमें उसके पास राजा होता है और वो बताता है कि क्रिसमस को अभी चार दिन बाकी है और ग्रीन चैपल वहाँ से एक दिन जितना ही नज़दीक है, जिसमें उसे GAWAIN के बारे में सारी चीज़ें पता होती है और GAWAIN की बहादुरी के किस्से उसके राज्य में भी सबने सुने होते हैं और वहीं पर वो अपनी रानी से मिलाता है, जो कि असल में एसिल जैसी दिखती है और वहाँ पर उसकी माँ भी होती है और फिर वो लोग खाने बैठते हैं, जिसमें रानी भी GAWAIN की बहादुरी की दीवानी होती है और वो उसे कुछ दिन रुकने कहती है और फिर GAWAIN मान जाता है। अगले दिन वो वहाँ की पेंटिंग्स देखता है, जिसमें उन्हें एक पेंटिंग में एक आदमी घोड़े पर फॉक्स का पीछा करते हुए नजर आता है और फिर वहाँ की किताबें वो पढ़ता है, जिसमें वहाँ पर ढेर सारी बुक्स होती है। और फिर रानी GAWAIN से मिलती है, जिसमें वो उसे सब किताबों के बारे में बताती है और उसे एक बुक पढ़ने देती है और जिसके बदले में वो उसे अपने गाल पर किस करने कहती है। तब GAWAIN उसके गाल पर किस करता है और फिर रानी उसकी तस्वीर निकालना चाहती है ये बताती है, जिसमें वो एक अंधेरे में खास जगह पर एक परछाई से तस्वीर बनाती है और फिर वो GAWAIN को दिखाती है, जिसमें वो उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है और फिर रानी वहाँ से चली जाती है।
अगले दिन राजा शिकार करने जाता है, जिसमें उसे एक हिरन को मारकर GAWAIN के लिए लाया होता है और रात को GAWAIN और राजा दारू पीते हैं। तब राजा उससे प्रॉमिस लेता है, जिसमें उसे जो भी महल से मिलेगा वो उसे दे देगा और उसे महल के बाहर जो भी चीज़ मिलेगी वो GAWAIN को देगा, ये चीज़ बोलता है। और उसकी ये बातें GAWAIN को रहस्यमय लगती हैं। तब राजा बोलता है कि दुनिया में सब चीज़ें रहस्यमय है और वहाँ पर वो लोग Green Knight की बात करते हैं। तब वहाँ GAWAIN को लगता है कि वो धरती से नहीं है और वहाँ रानी बताती है कि Green Knight खुद ही धरती का एक अंश है और इसी के चलते उसका रंग ग्रीन है, जिसमें हम मरते हैं तब हमारी हड्डियाँ भी धूल में मिल जाती हैं और सब जगह पर सिर्फ ग्रीन कलर अंत में बचता है और इस तरह से अंत में सब चीज़ें धरती से जा मिलती हैं और इसी वजह से शुरुआत और अंत दोनों धरती से ही होते हैं। और वहाँ राजा GAWAIN से पूछता है कि वो Green Knight के पास क्यों जा रहा है। तब वो बताता है कि वो अपने ऑनर यानी कि अपने शौर्य को साबित करना चाहता है और ये चीज़ राजा को पसंद आती है, जिसमें वो खुद को साबित करने के बाद उससे मिलना चाहेगा, ये चीज़ बताता है। अगले दिन GAWAIN सोया होता है, तब वहाँ पर रानी आती है और वो उसके पास आती है और फिर वो उसके करीब आने पर वो उसे अपना कपड़ा दिखाती है और वो कपड़ा वही होता है जो कि GAWAIN की माँ ने उसे दिया होता है। और रानी बताती है कि वो उसने बनाया है और फिर वो उसे लेने कहती है जिससे उसे कुछ ना हो और वो सही सलामत रहे। और फिर वो GAWAIN को उत्तेजित करने लगती है और GAWAIN उस कपड़े को निकालने जाता है और वो पूरा निकालने पर GAWAIN उसे ख़राब कर देता है। तब रानी बताती है कि वो असली योद्धा नहीं है और फिर वो वहाँ से निकल जाती है और वहीं पर GAWAIN को राजा की माँ दिखती है। तब वो अपने कपड़े को लेकर और एक्स को लेकर वहाँ से भागता है और वो भागकर महल से निकल जाता है और वो वहाँ से जंगल में भाग जाता है, जिसमें वहाँ पर उसे एक मरा हुआ जानवर दिखता है और उसके पीछे राजा आता है और वो उसे उसके प्रॉमिस के बारे में पूछता है, जिसमें उसे वो कुछ देने कहता है। और फिर वो GAWAIN के पास आता है और उसे किस करता है और फिर वो GAWAIN को उसका फॉक्स देता है जिसे उसने पकड़ लिया होता है और फिर वो फॉक्स के साथ वहाँ से आगे बढ़ता है, जिसमें GAWAIN एक नदी के पास उसे नाव दिखती है और वहीं पर फॉक्स उसे रोकता है और वो फॉक्स बोलने लगता है, जिसमें वो बोलता है कि Green Knight उसे मार देगा और उसे वहाँ से चले जाना चाहिए, जिसमें वो ज़िंदा रहेगा और जब तक उसके पास उसकी माँ का दिया हुआ कपड़ा है तब तक उसे कुछ नहीं होगा। और वहाँ GAWAIN को उसके ऊपर भरोसा नहीं है ये वो बोलता है और फिर वो फॉक्स को मारने जाता है। तब फॉक्स वहाँ से निकल जाता है और बाद में नदी में नाव से GAWAIN आगे बढ़ता है और वहीं पर उसे एक निशान दिखता है। तो वो वहाँ चला जाता है और वहाँ से आगे बढ़ता है और फिर वो ग्रीन चैपल जगह पर पहुँचता है और वहीं पर एक जगह पर GAWAIN आता है, जिसमें वहाँ पर उसे Green Knight सोया हुआ दिखता है। तब वो उसके पास उसकी एक्स रखता है और वहीं पर वो उठने का इंतज़ार करता है, जिसमें धीरे धीरे वक्त गुजरता है और रात होती है।
और फिर अगले दिन की सुबह होती है और वहाँ Green Knight उठता है और वो बताता है कि ये क्रिसमस का दिन है जिसमें पूरा एक साल हो गया है। और फिर वो अपनी एक्स उठाता है और GAWAIN के पास आता है और फिर वो उसे पूछता है कि वो वहाँ पर क्यों आया है, ये चीज़ उसे याद है कि नहीं। तब GAWAIN हाँ बोलता है और तब Green Knight उसे झुकने कहता है और फिर वो उसका गला काटने जाता है। तब वहाँ GAWAIN हट जाता है और फिर Green Knight फिर से उसे मारने जाता है। तब वो वहाँ से भाग जाता है और भागकर GAWAIN उस जगह से निकलता है और वहीं पर उसे उसका घोड़ा दिखता है। तब वो उसके पास आता है और वहाँ से वो अपने राज्य जाने निकल पड़ता है, जिसमें काफ़ी लंबा सफ़र तय करके वो अपने राज्य आता है और वहीं पर वो कमज़ोर हो चुका होता है, जिसमें वहाँ उसकी माँ को वो देखता है और फिर वो उसका इलाज करती है और उसे साफ़ करती है, जिसमें वहाँ पर उसे हमें उसका बंधा हुआ कपड़ा दिखता है। और फिर GAWAIN एसल के साथ दिखता है, जिसमें दोनों शारीरिक संबंध बनाते हैं। और फिर कुछ सालों के बाद किंग आर्थर का अंत समय आता है, तब वो GAWAIN के पास आता है और अपनी तलवार देता है और उसे अगला राजा घोषित कर देता है। और उनकी मौत के बाद GAWAIN को राजा बना दिया जाता है और वहीं पर उसकी माँ उसे देखती है, जिसमें कुछ सालों के बाद एसल GAWAIN के बच्चे को पैदा करती है जो कि एक लड़का होता है। और फिर GAWAIN उसे छीन लेता है और वहाँ से निकल जाता है, जिसमें एसल काफ़ी ज़्यादा तड़पती है। और उसके कुछ सालों के बाद GAWAIN की शादी राजकुमारी मेगान से होती है, जिसमें दोनों रात को करीब आने वाले होते हैं। तब मेगान GAWAIN के कपड़े को निकालने जाती है, लेकिन GAWAIN उसे निकालने नहीं देता और फिर वो उसी कपड़े के साथ हमेशा दिखता है। और धीरे धीरे वक्त आगे बढ़ता है, जिसमें GAWAIN का बेटा बड़ा हो रहा होता है और GAWAIN उसे संभालता है। और एक जन्म में GAWAIN अपने बेटे को देखने जाता है, जिसमें वो वहीं पर मारा जाता है और वहाँ से GAWAIN अपने राज्य में वापस आता है। तब वहाँ के लोग उसका बहिष्कार करते हैं और वहीं पर उसे एसल नज़र आती है, जो कि उसकी हालत देखकर खुश होती है। और GAWAIN और मेगान को एक बेटी होती है और एक दिन वो अपने सिंहासन पर बैठा होता है, जिसमें उसके राज्य पर दुश्मनों ने कब्जा कर लिया होता है और वो लोग अंदर घुसते हैं। तब GAWAIN के पास से सब चले जाते हैं और वहाँ पर वो अकेला होता है और तब वो अपने कपड़े को निकालता है और वो पूरा निकालने पर उसका सर वहीं पर गिर पड़ता है। असल में ये सारी चीज़ें GAWAIN को विजन में आती है और अभी भी वो ग्रीन चैपल में ही होता है और वहाँ वो Green Knight को रोकता है और उसका कपड़ा निकाल देता है जिससे वो मर सके और फिर वो Green Knight को मारने कहता है। तब Green Knight खुश होता है और उसके पास आता है और उसकी तारीफ़ करके वो उसे बहादुर नाइट यानी कि सैनिक बुलाता है और इसी के साथ ये फिल्म खत्म होती है। फिल्म के पोस्ट क्रेडिट सीन में एक लड़की सिंहासन के पास आती है और राजा का मुकुट निकाल कर पहनती है और इसी के साथ ये पोस्ट क्रेडिट सीन भी खत्म होता है। इस फिल्म में मैं अगले हफ्ते एक प्रॉपर Explain वीडियो बनाऊंगा, जिसमें आप लोग को, को जो भी सवाल पूछने हो वो आप मुझे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे हिसाब से ये फिल्म बाकी फिल्मों से एक अलग ही लेवल की मास्टरपीस फिल्म है, जिसे हर मूवी लवर को एक बार एक्सपीरियंस ज़रूर करना चाहिए। तो प्लीज़ आप इस फिल्म को एक बार ज़रूर देखें और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। एम करते हैं एक हज़ार लाइक्स। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दूसरी मूवी सीरीज़ की भी एक्सलेंट वीडियो देखने मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उन्हें देखना ना भूलें।
और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी और आप कौन सी दूसरी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हो आप मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप हमारे दूसरे वीडियोस भी देख सकते हो। और अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ आप मुझे instagram पर फॉलो करना ना भूलें। मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया।